तो दोस्तों आज की इस video में बात करते हैं कुछ networking के बारे में, नेटवर्क के फंडामेंटल, एक बेसिक बेसिक नेटवर्क के बारे में आज बात करेंगे जो कि इनिशियल लेवल के लिए बहुत ही ज़्यादा बेटर होगा। तो मेरे दोस्त पहले बात करते हैं नेटवर्क की, कि नेटवर्क होता क्या है। Network is a collection of computers when two or more computers are connected with each other, that is called network. To share the information between computers like files, folders, printers, like that. तो दोस्तों कंप्यूटर आप समझ ही गए होंगे इसकी डेफिनेशन से। कंप्यूटर वो है कि जो एक ऑर्गेनाइजेशन में जो लैन केबल से कनेक्टेड होते हैं और सिस्टम वर्क ग्रुप में या डोमेन में जो होते हैं, तो वो जो कनेक्शन होता है उसको बोलते हैं हम नेटवर्क। अब अगर आप किसी दूसरे सिस्टम को एक्सेस करना चाहते हो विद इन द ऑर्गेनाइजेशन, तो आप उसके थ्रू या जो नेटवर्क है नेटवर्क के थ्रू आप सिस्टम को एक्सेस कर सकते हो, फाइल्स वगैरह या कुछ भी शेयर करना हो तो आप दूसरी मशीन से डायरेक्ट एक्सेस कर सकते हो। अब दोस्तों देखो इसी में एक पार्ट होता है networking, ये तो था नेटवर्क। अब आ जाते हैं networking पे। The way process of a using network is called networking. अब देखो दोस्तों वहाँ पे क्या है कि जो नेटवर्क का प्रोसेस है उसको जो हम लोग फॉलो करते हैं, उसको जो हम लोग यूज़ करते हैं, तो उसको हम लोग बोलते हैं networking. तो दोस्तों यहाँ पे तीन तरीके की networking होती हैं, LAN local area network, WAN wide area network and MAN metropolitan area network. तो दोस्तों जो लैन नेटवर्क होता है which is created in the room, floor और in a building only. Like जो हम लोग घर पे राउटर वगैरह यूज़ करते हैं या अपने रूम पे इंटरनेट की कनेक्टिविटी जो होती है, जो आईएसपी होते हैं इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर, तो एक रूम के लिए वो लाइन होता है लोकल एरिया नेटवर्क। मतलब कि with in the ten metre range तक आप बोल सकते हो कि ये एक लोकल एरिया नेटवर्क है। मतलब कि अप टू वन किलोमीटर एरिया में अगर उसकी रेंज है तो आप वो बोल सकते हो कि वो लाइन होता है लोकल एरिया नेटवर्क, जो कि वन किलोमीटर के रेंज में ही आता है। मैन मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क, इसके इसके नाम से ही समझ में आता है। MAN network which connect multiple LAN network, it's configured within the town और within the city to provide the connectivity. यानी कि फॉर एग्जांपल मान लो कि आप कहीं रह रहे हो और वहाँ से अगर 20 किलोमीटर या 30 किलोमीटर दूर पे अगर कनेक्टिविटी चाहिए होगी या वहाँ पे कनेक्टिविटी अगर जा रही हो तो वहाँ पे यूज़ करते हैं मैन नेटवर्क का, मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क को। एंड दोस्तों जो इसकी रेंज होती है वो अप टू हंड्रेड किलोमीटर एरियाज़ की होती है, यानी कि हंड्रेड किलोमीटर एरिया में आप इसको यूज़ कर सकते हो। अब बात करते हैं वैन वायर्ड एरिया नेटवर्क की। Wired area network which connect multiple मैन यानी कि मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क जो मल्टीपल कनेक्ट होते हैं और ये यूज़ करते हैं अबव हंड्रेड किलोमीटर के ऊपर एरियाज़ को। तो अगर जहाँ पे हंड्रेड किलोमीटर की एरिया होगा या हंड्रेड किलोमीटर के ऊपर नेटवर्क का अगर एरिया होगा, अगर वहाँ पे कोई आईएसपी होता है तो वो क्या करता है, वो वायर्ड एरिया नेटवर्क यानी कि वैन प्रोवाइड कराता है जिसके थ्रू कनेक्टिविटी शेयर होती है। ईथरनेट का तो आपने नाम सुना ही होगा। तो this is type of LAN यानी कि LAN local area network connectivity का एक टाइप होता है जिसको हम लोग ईथरनेट बोलते हैं या ईथरनेट केबल के थ्रू सिस्टम कनेक्ट होते हैं। तो आप उसको बोल सकते हो जो ईथरनेट है वो this is type of LAN network. And दोस्तों इंट्रानेट, इंटरनेट का नाम तो बहुत सुना होगा ना, networking में एक इंट्रानेट भी होता है। This is the private network within the private private network. अब ये इंट्रानेट क्या होता है, बेसिकली जो ऑफिस में यूज़ करते हैं वो इंट्रानेट यूज़ करते हैं, जो प्रॉक्सी वगैरह हम लोग सेट करते हैं लाइन सेटिंग में, तो वो एक इंट्रानेट होता है, प्राइवेट नेटवर्क होता है with in the private network, यानी कि जो उस कंपनी का जो उस ऑर्गेनाइजेशन का यूज़ हो रहा होगा एक प्राइवेट एरिया की तरीके वो यूज़ हो रहा होगा। तो बस यार दोस्तों आज की video में इतना ही। video अगर video को लाइक और शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मेरा नाम शुभम, मैं मिलता हूँ अपने नेक्स्ट video में। Till then have a great moment and don't forget to like share and subscribe. Thank you so much for coming here. जय हिंद, जय भारत।